शिवराज सिंग चुहान अप्रदेश के मुख्य मंत्री तो नहीं है लेकिन प्रदेश में उनका कद सीम ना रहते हुए भी परकरार है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनके एक पत्र ने एबीवीपी के दो कारी करताओं को हाई कोट से जामानत दिला दी शिवराज ने एक पत्र लिखकर मानने नियाले से निवेदन किया था दरसल हुआ यूँ था कि शुपुरी के एक प्राइवेट उनिवस्टी के कुलपती की ट्रेन में अचानक तबीद गड़ गई थी इस दोरान ट्रेन में एबीवीपी के दो कारी करता मौजूद थे दोनो उने बचाया नहीं जा सका इन सब के बीच हाई कोट के नियादिश ने थाने में रिपोर्ट दर्च करा दी कि उनकी कार लूट ली गई है मामले में पुलिस ने चोरी और डकेती की धराओं में एबीवीपी के दोनों छात्रों के खिलाफ केज दर्च कर लिया इसके बाद जीला अदलत में वकील ने जमाना तरजी लगाई जिसे कोट ने खारिश कर दिया जब पूरे मामले की जानकरी शिवराज को मिली तो उनों ने चात्रों के समर्थन में अपनी सोचल मेडिया साइट एक्स पर एक पोस्ट कर माननी नियाले से निवेदन किया था पत्र में ल इस पूरे मामले में पुलिस द्वारा चोरी एवं डकिती की धराओं के अंतरगत दो चात्रों पर प्रकरणर दर्च कर लिए गए एक अलग तरह का मामला है जिसमें पवित्र उद्रिश के साथ अपराद किया गया है इस मामले में दोनों चात्र हिमान्शू और सुक्रत न मानेनी उचन्याले स्वता संग्यान लेकर दोनों चात्रों के भविश को देखते हुए दर्च प्रकरण को वापस लेकर चात्रों को शमा करने की क्रपा करें अब हाइकूट से दोनों कारिकरताओं को जमानत मिल गई है आज ये एक मानवता की जीत है सेवा भावी कारिकरताओं की जीत है और ये जिस प्रकार से एक जन अंदोलन बना था और ये एक नियाई की जीत आज हुई है और नियाई पाली का ने मानवता दिखाते हैं दोनों आमारे जो कारीकरता थे उनको रिया किया है और विध्यारती परिशाद के ये जुप्रदेश के कारीकरता का अभिवादन साथी मीडिया बंदू और समाज के सभी वर्गों का अभिवादन करती है और इस नियाई की लड की जान बचाने को लेकर थी दोनों के खिलाफ पुरू में भी कोई प्रक्रण दर्ज नहीं है इसी को देखते हुए कोट ने उन्हें जमानत देदी है है कि इनके द्वारा जो भी करत घटना करम हुआ है उन दोनों चात्रों के द्वारा और पूरे सहे आत्रियों द्वारा और प्रियास किया गया कि एक वेक्ति की जान भचना चाहिए चाहे उसके लिए जो संभव करना पड़ है वो किया हो रहा है और उन्ही मानवी मुल्यों को ध्यान में रखते हुए माननी नैले द्वाराई पाया गया कि विदी के छात्र हैं उनका कोई किमिनल रिकोर्ड नहीं है और इस आधार पर जमानत सुभी का रही हुए मतादे की मामले में दोनों चात्रों के लिए सीए मोहन यादव भी एक्टिव हो गए थे मोहन यादव ने कहा था कि वो चात्रों की पूरी मदद करेंगे पुलिस गंभीर धाराई लगाने में जल दबाजी ना करें फिलाल माने नी नियाले नी दोनों कूजा मानत देती है करेंगे पुलिस